हेलो बच्चों, आज हम लोग किंगडम Fungi के बारे में बात करेंगे। किंगडम Fungi में सारे कवक या Fungi आते हैं जो कि एक कोशिकीय पादप होते हैं। उदाहरण के लिए राइजोपस, मॉर्चेला, अगैरिकस, ये पेनिसिलिन, ये सारे Fungi में आते हैं। साधारणतः अधिकांश कवकों का शरीर पतले धागे सदृश संरचना से निर्मित होता है। इन धागों को कवक तंतु या कवक सूत्र या हाइफी कहते हैं। ये धागे हैं, ये हाइफी कहलाए जाते हैं, जिसे माइसीलियम अनेक तंतु परस्पर सम्मिलित रूप से कवक का कायिक शरीर या वेजिटेटिव बॉडी का निर्माण करते हैं, जिसे कवक जाल या माइसीलियम कहते हैं। ये कवक जाल है, माइसीलियम कहलाएगा और एक धागा जो है आपका हाइफा कहलाएगा। हाइफी जो है वो हाइफा जो है वो सिंगुलर नंबर है और हाइफी आपका प्लूरल नंबर है। अब सामान्यतः कवक तंतुओं की भित्ति यानी सेल वॉल सेलुलोज की बनी होती है। इस सेलुलोज को फंगस सेलुलोज कहते हैं या काइटिन से बनी होती है। किंतु कुछ Fungi यानी कवकों में सेल वॉल जो है वो सेलुलोज की निर्मित होती है। श्लेष्म फफूंद जिसे कि स्लाइम मोल्ड कहते हैं, उसमें कोशिका भित्ति का अभाव होता है, अर्थात इनमें एल्गी के भांति जड़ तना व पत्ती का अभाव होता है, यानी कि जड़ तना पत्ती नहीं पाए जाते। और कवक का शरीर इसलिए थैलस कहलाता है, जो कि जड़ तना पत्ती में डिफ्रेंशिएट नहीं होता। फंगल हाइफी में ये आप देख रहे होंगे, ये जो दीवार सी है, ये डिवीजन जो है, ये सेप्टा कहलाया जाता है और इसमें मल्टी न्यूक्लिएटेड होता है, न्यूक्लियस इसमें ढेर सारे पाए जाते हैं और यदि ये सेप्टा घुल जाता है तब इस हाइफी को एसेप्टा हाइफा कहते हैं। यहाँ पर कोई सेल्स के बीच में कोई विभाजन नहीं दिखाई दे रहा है। कवक यानी Fungi क्लोरोफिल रहित होते हैं, यानी क्लोरोफिल नहीं पाया जाता। संवहन ऊतक रहित होते हैं, यानी वैस्कुलर टिश्यूज नहीं पाए जाते हैं और बीजाणुधारी यूकैरियोटिक जीव होते हैं, यानी बीजाणु पाए जाते हैं, स्पोर्स पाए जाते हैं और ये यूकैरियोटिक जीव हैं, यानी इनकी कोशिका यूकैरियोटिक सेल से बनी होती है।
Fungi अनेक प्रकार के हेट्रोट्रॉफिक पौधों का समूह है। तो इनके पोषण के आधार पर इनको तीन प्रकारों में बांटा गया है, तीन श्रेणियों में बांटा गया है। पहला है पैरासिटिक Fungi, जिसका उदाहरण है पक्सीनिया और अस्टिलैगो। ये वीट और बार्ले में डिजीज़ पैदा करती हैं। उसके बाद आता है सैप्रोफिटिक Fungi. ये Fungi dead, dead organic matters पर होती हैं, जैसे कि लकड़ी पर, डेड वुड पर पाई जाती हैं। इसका उदाहरण है म्यूकर और राइजोपस। तीसरा प्रकार है सहजीवी कवक या सिम्बायोटिक Fungi. इसमें आपका माइकोराइजिया आता है और, और लाइकेंस आते हैं। सिम्बायोटिक Fungi वो होते हैं जब दो जीव आपस में एक दूसरे का फायदा करते हुए एक साथ रहते हैं। तो लाइकेन में Fungi के साथ एल्गी भी पाई जाती है। ये लाइकेन है जिसमें कि एल्गी और Fungi दोनों के माइसीलियम पाए जाते हैं। दोनों जीव एक साथ सिम्बायोटिक लाइफ व्यतीत करते हैं। Fungi थैलॉइड होते हैं, यानी इनमें जड़ तना पत्ती में अंतर नहीं पाया जाता। थैलस के आकार के एवं संरचना में विविधता पाई जाती है। इसके अनुसार ये तीन प्रकार के होते हैं। पहला है सूक्ष्म एक कोशिकीय यूनिसेलुलर Fungi, जिसमें ईस्ट आती है। हाँ, ये ईस्ट आती है। ईस्ट जो है वो एक कोशिकीय होती है और ज़्यादातर ये किस में इस्तेमाल होती है? ब्रेड बेकिंग में इस्तेमाल होती है। हाँ। दूसरा प्रकार है तंतुमय यानी फिलामेंटस। उसका उदाहरण है एस्परजिलस। यहाँ आपको दिखाई दे रहा है ये एस्परजिलस है जो कि जिसका शरीर तंतुमय है और ये तंतु के ऊपर ये स्पोरेंजिया आपको दिखाई दे रहे होंगे। तीसरा है स्थूलदर्शी, उदाहरण मशरूम। ये आपको मशरूम दिखाया जा रहा है, इसका उदाहरण एगैरिकस भी है और मोर्चेला भी है। कवक तंतु या हाइफा भोजन का संचय या संग्रह ग्लाइकोजन या तेल गोलिकाओं के रूप में करते हैं। लाइसोसोमी एंजाइम कवकों में पाए जाते हैं, यानी जिस जो लाइसोसोम में पाए जाते हैं उन एंजाइम्स को लाइसोसोमी एंजाइम कहते हैं। इनका मुख्य कार्य क्षतिग्रस्त कोशिकाओं का पाचन व परजीवी यानी पैरासिटिक Fungi को होस्ट के शरीर में प्रवेश कराने में सहायता करना। होस्ट क्या हुआ? जिस शरीर पर Fungi रहता है उसको होस्ट कहते हैं।
फिर कवकों द्वारा स्रावित उपापचयी व्यर्थ पदार्थ यानी मेटाबॉलिक वेस्ट मटेरियल का सूक्ष्म जीवों पर अविषाणु प्रभाव प्रतिजीविता कहलाता है। Fungi में कायिक जनन यानी वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन खंडन यानी फ्रैगमेंटेशन के द्वारा, जहाँ पर इसके फ्रैगमेंट्स टूट जाते हैं और नया एक माइसीलियम बना, नया एक हाइफी बनाते हैं। विविध प्रकार के फ्रैगमेंटेशन, बाइनरी फिजन जिसे द्विखंडन कहते हैं, एवं मुकुलन यानी बडिंग द्वारा होता है। ये बडिंग दिखाई गई है, ये बडिंग है और बाइनरी फिजन यानी एक सेल दो में डिवाइड हो रहा है। अलैंगिक जनन एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन विविध प्रकार के प्रतिकूल परिस्थितियों में होता है। मुख्यतः एस्कोस्पोर, बेसिडियोस्पोर एवं जूस्पोर द्वारा होता है। इसका उदाहरण कोनिडिया है।